Hello everyone, welcome to my channel Com Scholar. This is the continuation video on valuation of shares. And इसमें हम valuation of shares हम देखिए सेकंड टाइप हम पढ़ने जा रहे हैं, that is earning yield method. देखिए जो लास्ट वीडियो लेक्चर था आप उसको पहले अच्छे से पढ़ना, बिकॉज लास्ट वीडियो लेक्चर हमने डिस्कस है that is called net asset method, या फिर आप सॉरी हमने पढ़ा था दैट इज इंट्रिंसिक मेथड। और इंट्रिंसिक मेथड हमने यह पढ़ा था कि जो भी शेयर होल्डर है वो ये देखता था कि जब कंपनी डूब जाएगी, यानी कि जब कंपनी लिक्विडेशन में चली जाएगी, तब लिक्विडेशन के टाइम पे कंपनी उसके हाथ में कितने पैसे देगी, राइट। तो वो हम किसके पॉइंट ऑफ व्यू सोचते थे, वो हम हमेशा सोचते थे इक्विटी शेयर होल्डर के पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। लेकिन आप थोड़ा प्रैक्टिकल सोचिए कि कोई शेयर होल्डर किसी भी कंपनी में पैसा क्या तब लगाता है ये सोच के लगाता है कि जब कंपनी डूब जाएगी तो मुझे कितना पैसा मिलेगा, या वो ये सोचता है कि कम अगर मैं आज इतना पैसा लगा रहा हूँ तो आने वाले टाइम में मुझे जो है उससे कितनी कमाई होगी, कितना रिटर्न मिलेगा, उसके बेसिस पे होगा, राइट। तो सीधी सी बात है, इसलिए हमारा जो है ये जो इसमें जो, अ, इंट्रिंसिक मेथड है इसमें काफ़ी सारे मेरिट्स भी हैं, डीमेरिट्स भी हैं, बहुत सारे पॉइंट्स हैं। तो इसी का एक एक्सटेंशन पार्ट है that is called the earning yield method. तो अर्निंग यील्ड यानी कि देखिए अगर कोई शेयर होल्डर अगर किसी कंपनी में अगर इन्वेस्ट करेगा तो उसकी देखिए दो तरह की इनकम होती है, एक होती है रेगुलर इनकम और एक होती है लमसम यानी कि वन टाइम इनकम। जो रेगुलर होती है वो किस फॉर्म में होती है, दैट इज कॉल्ड अर्निंग, यानी कि डिविडेंड के फॉर्म में होगी। और जो वन टाइम होगी वो कब होगी, जब वो पैसा निकालेगा यानी कि at the time of capital, जब वो कैपिटल को रिडीम कर लेगा तब, राइट, तो उस टाइम पे होगा। देखिए अभी तो हम वैसे इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे only this point that is called dividend yield method, right. देखिए मैं ये समझाना चाह रहा हूँ कि वैल्यूएशन ऑफ शेयर्स इससे ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बिकॉज सीधी सी बात है कि जब कोई भी शेयर होल्डर किसी कंपनी में इन्वेस्ट करता है तो भी देखता है कि कंपनी उसे कितना कमा के देगी। अब जब कंपनी उसको जो कमा के देगी वो जो है दो फॉर्म में कमा के देगी भाई, या तो जब, जब तक वो जिस कंपनी में वो इन्वेस्ट कर रहा है, चाहे वो पाँच साल रहा दस साल रहा, तो दस साल तक उसको जो है रेगुलर वे में उसको डिविडेंड मिलता रहेगा। और जब वो दस साल बाद जब वो उस कंपनी से निकलेगा यानी जब वो सारा पैसा निकाल लेगा तो उसको जो है एक बहुत बड़ा एक लमसम अमाउंट मिलेगा, तो उसकी कैपिटल इनकम होगी, राइट। तो वो देखेगा दोनों तरफ से देखेगा कि क्या मुझे डिविडेंड कितना मिलना चाहिए और जब मैं यहाँ से पैसा निकाल लूँगा तो मुझे कितना पैसा मिलना चाहिए, राइट। तो अभी हम डिस्कस करना चाह रहे हैं only the dividend yield method.
देखिए Dividend Yield Method के देखिए वैल्यू ऑफ शेयर्स का देखिए क्या फॉर्मूला बनता है यहाँ पर, ध्यान से देखिए, expected rate of dividend divided by normal rate of dividend multiply by paid up value of shares. ध्यान से सुनिए, देखिए क्या निकाल रहे हैं, वैल्यू, वैल्यू ऑफ शेयर्स, यानी हम किसी कंपनी की वैल्यू निकाल रहे हैं from the point of view of dividend yield, यानी कि कंपनी उसको कितना जो है डिविडेंड कमा के देगी। ऑब्वियस बात है कि डिविडेंड किसमें निकलता है, प्रॉफिट पे होता है। तो यहाँ पे देखिए कैसे निकाला है, पहले यहाँ पर देखिए पहले लिखा हुआ है normal rate of dividend. Normal rate of dividend का मतलब क्या होता है, means N R R. Normal rate of return का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए, अ, एफ एम सी जी है, ठीक है। अब एफ एम सी जी के काफ़ी सारे स्टॉक्स होते होंगे, वही को भी जैसे ब्रिटानिया हो गया, ठीक है, बहुत सारे हो गए, या फिर जैसे अब मतलब कहते हैं फार्मास्यूटिकल हो गए, ठीक है, तो उसके हो गए। तो एक क्या होता है, एक इंडस्ट्री होती है। मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, जब आप किसी कंपनी यानी कि किसी कंपनी में शेयर जब आप मार्केट में, अ, इन्वेस्ट करते हो तो पहले देखते हो कि आपको किस इंडस्ट्री के शेयर जो है परचेज करने चाहिए। तो आप उस इंडस्ट्री में एंटर करते हो जिस इंडस्ट्री की ग्रोथ पोटेंशियल काफ़ी अच्छी होती है। तो पहले आप इंडस्ट्री को सेलेक्ट करते हो, उसके बाद आप किसी कंपनी में आप एंटर करते हो, राइट। तो जब आप किसी इंडस्ट्री में देखते हो, देखते हो कि उस इंडस्ट्री की एट प्रेजेंट जो है नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न क्या है, यानी कि एवरेज उसका रिटर्न क्या दे रहे हैं, ठीक है। तो जो नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न होगा that is based on the industry, that is based on industry, यानी कि इंडस्ट्री की उस पर्टिकुलर जो शेयर है, उस पर्टिकुलर जो इंडस्ट्री जिस, जिस इंडस्ट्री से वो बिलोंग करता है उसका एवरेज रेट ऑफ रिटर्न क्या है, राइट। इसके बाद होता है आपका पेड अप वैल्यू, यानी कि मान लीजिए अगर आपने किसी कंपनी के टेन थाउजेंड शेयर ले रखे हैं और उसकी वैसे तो कंपनी ने शेयर किए हैं दस रुपये के हिसाब से इशू किए हुए हैं, लेकिन आपने अभी तक टेन सेवन रुपीज़ के हिसाब से पेड अप किया हुआ है, तो आपके लिए पेड अप वैल्यू कितनी होगी, सेवन रुपीज़ के हिसाब से होगी, राइट। तो पेड अप वैल्यू ऑफ और शेयर कितनी होगी, सेवन होगी। याद रखना students, normal rate of return हमेशा गिवन होगा, पेड अप वैल्यू भी हमेशा आपको गिवन होगी, यानी कि आपको क्या निकालना होगा basically expected rate of dividend, यानी कि कोई भी शेयर होल्डर किसी कंपनी से डिविडेंड कितना एक्सपेक्ट कर सकता है, हम वो निकालना चाहेंगे, राइट। तो देखो कैसे निकलेगा वो, प्रॉफिट बिफोर टैक्स आपका आ जाएगा, उसमें से टैक्स माइनस कर देंगे, क्या बचेगा आपका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स में से क्या निकालेंगे हम जनरल रिजर्व, यानी देखिए सीधी बात है, कंपनी के बाद जो प्रॉफिट बचा उसके बाद कंपनी जो अपनी मीटिंग में डिसाइड करती है कि कंपनी को कितना प्रॉफिट जो रिटर्न करना है और कंपनी को कितना प्रॉफिट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट करना है in the form of dividend.
मान लीजिए कि कंपनी ने कुछ पोर्शन जो है जनरल रिजर्व या पी एन में ट्रांसफर कर दिया, फिर उसके बाद उसके पहला राइट किसको मिलता है, प्रेफरेंस शेयर होल्डर को डिविडेंड मिलेगा। उसके बाद बचा कुछ जो प्रॉफिट होगा किसके लिए हुआ, एंटायर अमाउंट किसके लिए हुआ, for the equity share holders, right. तो ये हुआ profit for the equity share holders. अब हम क्या निकालना चाह रहे हैं, एक्सपेक्टेड रेट ऑफ डिविडेंड। तो कोई भी शेयर होल्डर होगा, जो, जो इक्विटी शेयर होल्डर होगा, वो डिविडेंड इसको कहाँ से मिलेगा, from the profit available for the equity share holders, right. तो बस यहाँ पर देखेंगे कि टोटल जो प्रॉफिट है कंपनी को for the equity share holder, यानी कि वही अमाउंट यहाँ पर आ जाएगा, ये वाला अमाउंट। उसके बाद paid up value of the equity share, जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया था, मान लीजिए अगर आपने टेन थाउजेंड शेयर रखे हैं, सेवन पेड अप है, राइट, तो यहाँ पर paid up value of equity कितनी आएगी, seventy thousand multiply by hundred, right. जैसे देखिए मैं एक एग्जांपल ले सकता हूँ, जैसे मान लीजिए किसी भी कंपनी के मान लीजिए normal rate of return given है, मान लीजिए दस परसेंट गिवन है नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न, ठीक है, एक्सपेक्टेड आया मान लीजिए बीस परसेंट आया, पेड अप वैल्यू मान लीजिए हंड्रेड रुपीज़ है, राइट। तो क्या होगा देखिए आपका यहाँ पर एन आर, यहाँ पर एक्सपेक्टेड कितना था आपका twenty, normal rate of return कितना था टेन, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ठीक है, तो आपकी जो वैल्यू शेयर कितनी आई, that is two hundred per share. Easy है क्लास ये, बस आपको थोड़ा कंसेप्ट ध्यान से समझना होगा, what is all about में valuation shares in the, in the case of dividend yield method, alright. चलिए अब इसके कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन करते हैं। Question number one, X limited declares dividend at, at thirty percent on equity shares for rupees ten each, six rupees paid up. Normal rate of dividend is in the market that is ten percent. यहाँ देखना, यहाँ ये किससे कंफ्यूज मत class, normal rate of dividend that means the industry return. What will be the value of share per as per yield basis. तो देखिए आपको normal rate of return given है टेन परसेंट, आपको एक्सपेक्टेड भी गिवन है थर्टी परसेंट, पेड अप गिवन है आपको सिक्स, सिक्स पर शेयर, सब कुछ गिवन है। तो देखिए आराम से निकल आएगा। देखिए वैल्यू शेयर कितना निकलता है, expected rate of dividend divided by normal rate of dividend into में, सॉरी यहाँ पर ये हंड्रेड नहीं आएगा, इंटू में paid up value of equity shares, right. तो एक्सपेक्टेड कितना है थर्टी डिवाइडेड बाय टेन इंटू में सिक्स कितना आ गया आपका एटीन पर शेयर। सिंपल है। चलिए question number two, from the following information relating to a company calculate the value of uh, value of its equity share as per yield method. आपको गिवन है, uh, issued equity shares ten thousand shares of rupees ten each, eight paid up given है, Eight percent preference shares capital given है ten thousand shares of rupees ten each fully paid up. Annual transfer to general reserve twenty percent, rate of tax fifty percent, expected profit before tax given आपको two lakh, normal rate of given आपको twenty percent, reserve and surplus two lakh fifty thousand, liability seventy five thousand, fictitious assets twenty thousand. देखिए हम क्या निकालना चाह रहे हैं, हम निकालना चाह रहे हैं value of its equity share as per yield method, right. Formula आपको पता था, that means expected divide by normal into में paid up value, right. Paid up आपको गिवन है एट, सिंपल है, कोई दिक्कत नहीं है। नॉर्मल रेट ऑफ गिवन आपको ट्वेंटी परसेंट, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या निकालना है आपको एक्सपेक्टेड। अब एक्सपेक्टेड कैसे निकालेंगे, on the basis of of profit available for the equity share holders. तो देखिए सिंपल है, देखिए प्रॉफिट बिफोर टैक्स टू लाख हो गया, टैक्स रेट आपको फिफ्टी परसेंट गिवन है, वन लाख माइनस कर दिया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स वन लाख हो गया। इसके बाद लिखा हुआ है जो भी प्रॉफिट अवेलेबल होगा आफ्टर टैक्स उसमें से ट्वेंटी परसेंट जनरल रिजर्व में ट्रांसफर हो जाएगा। तो बाकी ये एटी थाउजेंड क्या हुआ, that is the profit available for all the share holders. Preference dividend यहाँ पर देखो क्या होगा, कैपिटल बेस्ड होगा। प्रेफरेंस डिविडेंड कितना देखो यहाँ पर ten thousand multiply by ten, that is कितना हुआ एक लाख, और एक लाख का आठ परसेंट कितना हुआ, that is आठ हज़ार रुपये। तो प्रेफरेंस डिविडेंड पे कर दिया आठ हज़ार रुपये। अब ये प्रॉफिट अवेलेबल होगा only for the equity share holders, right. तो बस अब एक्सपेक्ट कैसे निकालेंगे भाई, profit available for equity share holder seventy two thousand divide by the paid up value. और देखो यहाँ पर शेयर्स कितने हैं, यहाँ पर इक्विटी के दस हज़ार हैं, पेड अप वैल्यू कितनी है एट, तो कितना हुआ अस्सी हज़ार रुपये। तो बहत्तर हज़ार डिवाइड बाई अस्सी हज़ार कितना हुआ, ये एक्सपेक्टेड डिविडेंड कितना हुआ नाइन्टी परसेंट। दस बस वैल्यू के वैल्यू ऑफ शेयर कैसे निकालेंगे, expected divide by normal into में पेड अप वैल्यू। तो एक्सपेक्टेड कितना हुआ नाइन्टी दिस, एंड ये आपका आ गया that is value of share, that is as per dividend yield method. Alright, now read question number third. From the following information relating to a company, calculate value of its equity shares as, as per yield method. आपको इक्विटी शेयर गिवन है that is ten thousand shares of rupees eight each. Preference shares given है आपको thirty five thousand shares of rupees ten each. Rate tax given है आपको, एक्सपेक्टेड प्रॉफिट गिवन है, नॉर्मल रेट ऑफ गिवन है। तो देखिए क्वेश्चन ये वही है, सिंपल है। यहाँ पर देखिए प्रेफरेंस शेयर कैपिटल आपको दो लाख गिवन है आपको, सॉरी प्रॉफिट बिफोर टैक्स आपको टू लाख गिवन है आपको, टैक्स रेट फिफ्टी परसेंट हो गया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना हो गया, प्रेफरेंस डिविडेंड यहाँ पर कितना होगा, कितना होगा पैंतीस हज़ार डिवाइड बाय टेन, यानी कि साढ़े तीन लाख रुपए का आपको आठ परसेंट निकालना होगा, राइट। तो आपका आ गया अट्ठाईस हज़ार, उसमें से profit available for equity shareholder कितना होगा बहत्तर हज़ार रुपये, एक्सपेक्टेड होगा नाइन्टी परसेंट, ईजी है वही है सबका। अब ये आपका value of share, that means expected divide by normal into में paid up value of shares, right. Now moving to question number four.
ये important question class. The paid up share capital of a company consist of two thousand five percent preference shares of rupees hundred each and four thousand equity shares of rupees hundred each. In addition to a fixed dividend of 5%, the preference shareholders are also entitled to participate in the profit up to 4% after payment of dividend of 10% on the equity shares. देखिए लैंग्वेज बहुत ध्यान समझनी है। देखिए कंपनी के पास दो टाइप की शेयर कैपिटल है, एक तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और एक इक्विटी कैपिटल। प्रेफरेंस शेयर कैपिटल कितने? दो लाख की, और इक्विटी शेयर कैपिटल होगी चार लाख की। इसके बाद जो है कंपनी यहाँ पे जो डिविडेंड बांट रही है तो वो डिविडेंड का कुछ उन्होंने सिक्वेंशियल ऑर्डर दिया हुआ है, उसको हमें अच्छे से फॉलो करना है। क्या लिखा हुआ है कि in addition to five percent dividend of, in addition to a fixed dividend of five percent, preference share holders are entitled to participate in the profit up to four percent after payment of dividend of ten percent on the equity shares. पहले बोला हुआ है कि प्रेफरेंस शेयर्स को जो है सबसे पहले जो है पाँच परसेंट डिविडेंड मिलेगा, राइट। पहले पाँच परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स को मिलेगा, इसके बाद प्रेफरेंस शेयर्स को चार परसेंट मिलेगा, लेकिन कब? After making payment of dividend of ten percent to the equity share holders. I repeat, यहाँ से देखिए यहाँ पर सिक्वेंशियल ऑर्डर, पहले जो है पाँच परसेंट प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मिलेगा, इसके बाद टेन परसेंट इक्विटी को मिलेगा, इसके बाद टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर होल्डर को मिलेगा, इसके बाद भी अगर कोई प्रॉफिट रह गया तो वो किसको मिलेगा? Remaining to equity share holder. तो ये आपका जो है सिक्वेंशियल ऑर्डर है। आप लैंग्वेज ध्यान से देखो फिर से एक बार क्या लिखा हुआ है, in addition to five, to a fixed dividend of five percent, पाँच परसेंट जो है फिक्स डिविडेंड मिलेगा। किसकी बात हो रही है अभी, किसको मिलेगा? दी प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स, यानी कि प्रेफरेंस होल्डर मिलेगा। आगे लिखा हुआ है the preference holder are also entitled to participate up to four percent, यानी कि पहले पाँच परसेंट मिलेगा और फिर चार परसेंट और मिलेगा, लेकिन वो चार परसेंट का मिलेगा only after payment of dividend of ten percent on the equity shares. पहले फाइव परसेंट प्रेफरेंस होल्डर को मिलेगा, उसके बाद जो रिमेनिंग प्रॉफिट होगा उसका टेन परसेंट इक्विटी शेयर होल्डर को मिलेगा डिविडेंड के फॉर्म में। इसके बाद कोई प्रॉफिट होगा तो फिर वो पहले सबसे पहले अगेन प्रेफरेंस होल्डर को जाएगा फोर परसेंट, उसके बाद रिमेनिंग प्रॉफिट इक्विटी शेयर होल्डर को चला जाएगा। राइट, अब पढ़ते हैं आगे। The annual average profit of the company कितना गिवन है? One lakh after providing depreciation and taxation, and it is considered necessary to, to transfer six thousand per annum to res-, to reserve fund. The normal rate of return कितना गिवन है आपको? दैट इज एट परसेंट। ये प्रेफरेंस शेयर्स का गिवन है और इक्विटी का कितने गिवन है? टेन परसेंट। हमें दोनों का अलग निकालना है, value of share of each preference shares as well as for the equity shares on the basis of dividend method.
तो देखिए या तो आपको समझ आ गया। यहाँ पर देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स कितना गिवन आपको एक लाख रुपए। ट्रांसफर का तो जनरल रिजर्व में, जनरल रिजर्व में देखिए ट्रांसफर कितना कितना करना था, that is six thousand amount. एक एब्सोल्यूट अमाउंट गिवन है, कोई दिक्कत नहीं है, वो माइनस कर देंगे हम। तो ये बचा profit available for the share holders, that is ninety four thousand. अब जो प्रॉफिट जो बचा है, ध्यान से देखिए, अभी जो प्रॉफिट बचा नाइन्टी फोर थाउजेंड ये फॉर दी और इक्विटी शेयर्स है। अब, अब इसमें से पहला राइट किसको मिलेगा, प्रेफरेंशियल होल्डर मिलेगा, डिविडेंड मिलेगा कितना, पाँच परसेंट। पाँच परसेंट किसका मिलेगा, कैपिटल का। तो paid up capital, sorry preference shares की कैपिटल कितनी है, दो लाख रुपए की। तो दो लाख का पाँच परसेंट कितना हुआ, दस हज़ार रुपये। तो पहले दस हज़ार मिलेगा प्रेफरेंशियल होल्डर को। रेवेन्यू कितना रहेगा, एटी फोर थाउजेंड। इसके बाद सीक्वेंस में फिर किसको मिलेगा, डिविडेंड मिलेगा इक्विटी शेयर होल्डर को टेन परसेंट। अगेन इसका पेड अप कैपिटल वैल्यू कितनी है, दैट इज़ फोर लाख। तो फोर लाख का टेन परसेंट कितना हुआ, फोर्टी थाउजेंड मिलेगा किसको, इक्विटी शेयर होल्डर्स को। रिमेनिंग प्रॉफिट कितना रहेगा, फोर्टी फोर थाउजेंड। अब फिर से प्रेफरेंस होल्डर में कितना, चार, चार परसेंट, चार परसेंट कितने का, दो लाख रुपए का। तो कितना हुआ, आठ हज़ार रुपये चला गया प्रेफरेंस शेयर होल्डर को, डिविडेंड चला गया। अब ये जो रिमेनिंग बचा that is thirty six thousand, that is अब किसके लिए बचा ये, for the equity share holders, right. अब हमें निकालना है expected dividend for the equity as well as for the preference. Expected कैसे निकालते हैं, यहाँ पर देखिए हम पहले देखेंगे यहाँ पर फॉर द इक्विटी यानी ये लेंगे हम seventy thousand, that is profit या profit available for the equity share holders. कैसे निकाला, इक्विटी के लिए देखिए छत्तीस हज़ार रुपये तो ये हो गया और चालीस हज़ार रुपये ये हो गया, तो कितना हो गया सेवेंटी सिक्स थाउजेंड लिख दिया, लिख दिया मैंने यहाँ पर। Divided by the paid up value that is four lakh into hundred, कितना हुआ ये nineteen percent expected dividend for the equity shareholders. अब प्रेफरेंस शेयर होल्डर देखिए, एक, यहाँ पर प्रॉफिट कितने कितने गिवन है, दस हज़ार का ये मिल रहा है और आठ हज़ार का मिल रहा है, कितना हो गया अट्ठारह हज़ार रुपये। पेड अप वैल्यू कितनी है, टोटल कैपिटल कितनी है, दो लाख रुपए की, तो नाइन परसेंट यहाँ पे कितना आ गया expected dividend for the preference holders. बस वैल्यू निकालो आप, expected divide by normal, expected ये आपका क्या आपका nineteen divide by ten into में हंड्रेड आपका पेड अप वैल्यू है, तो वन नाइन्टी आपका गया। Same for the preference shares, ये आपका किसके लिए है, for the preference share holders. Alright, so students this is the first topic, that is the sorry uh, second method आपका, that is the value of shares in the case of earning yield method. और अर्निंग यील्ड मेथड में हमने फर्स्ट टॉपिक डिस्कस किया, that is dividend yield method. I hope you have understood very well. Thank you.